Hello friends welcome to Unlock GS Academy. चलिए स्टार्ट करते हैं मेंस आंसर अप्रोच का फोर्थ सेशन, जिसमें हम यूपीएससी के जीएस के चारों पेपर को आंसर राइटिंग के द्वारा कवर करने का प्रयास करते हैं, जिसमें हमारी कोशिश रहती है कि ये क्वेश्चन तो आप सॉल्व करें, साथ ही साथ उस टॉपिक से संबंधित यदि कोई अन्य क्वेश्चन बनता है तो उसको करने की स्थिति में भी आप रहें। इस सेशन में हम चार क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, जिसमें से एक क्वेश्चन रहेगा भारतीय आधुनिक भारतीय इतिहास से, एक रहेगा क्वेश्चन भारतीय शासन से, एक क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे भारतीय अर्थव्यवस्था खंड से और एक जी एस फोर का क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन, जिसमें ये क्वेश्चन नंबर थर्टीन है। प्रीवियस ट्वेल्व क्वेश्चन हम प्रीवियस थ्री सेशन में कवर करा चुके हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये क्वेश्चन जी एस फोर खंड से है, जिसमें यह कहा गया है कि जो बौद्ध नैतिकता है उन सिद्धांतों और प्रथाओं से संबंधित है जो किसी को नुकसान पहुंचाने के बजाय मदद करने वाले तरीकों से कार्य करने में मदद करती है। तो इसमें आपको बौद्ध नैतिकता के बारे में बताना है, साथ ही साथ वह किस तरीके से लोगों को नुकसान पहुंचाए बिना मदद करने वाले तरीकों से कार्य करने में मदद करती है, इसकी आपको पुष्टि करना है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में भी हम सेम अप्रोच रखेंगे, जिसमें सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन देंगे, फिर उसका बॉडी स्ट्रक्चर डिफाइन करेंगे और लास्ट में उसमें छोटा सा कंक्लूजन देंगे। अगर हम इसके इंट्रोडक्शन की बात कर लें, परिचय की बात करें, तो जो बौद्ध दर्शन व सिद्धांत हैं वे वास्तविकता एवं मानव अस्तित्व के बारे में एक सार्थक अंतर्दृष्टि प्रोवाइड कराते हैं। इसके अलावा वे जो भोग है और सख्त संयम की स्थिति के बीच में मध्य मार्ग स्थापित करते हैं। इसके अलावा परोपकार को तो स्थापित करते ही हैं, साथ ही साथ व्यक्तिवादी घटक पर भी बल देते हुए कहते हैं कि हर कोई को अपनी खुशी का कारण होना चाहिए। इसके अलावा हम बात कर लेते हैं कि बौद्ध धर्म के जो विचार हैं वो किस तरीके से व्यक्ति में अंतर्दृष्टि प्रोवाइड कराते हैं और लोगों को मदद करने वाले कार्यों के लिए प्रेरित करते हैं। जो बौद्ध धर्म के विचार है वह कर्म में विश्वास करता है और जो चीज़ कर्म में विश्वास करती है वह कारण व प्रभाव के बीच में संबंध स्थापित करती है, जिसमें जो व्यक्ति जिस तरीके का कार्य करेगा उसके प्रभाव उसको आगे देखने को मिलेंगे। इसके अलावा बीमारों की सेवा की बात करते हैं, परोपकार की भावना की बात करते हैं। इसके अलावा जो इनके नैतिकता संबंधी जो विचार हैं वह ईसाई के जो दो सिद्धांत हैं, समानता का सिद्धांत और पारस्परिकता का सिद्धांत से मिलते जुलते हैं, जिसमें वे समानता के सिद्धांत पर बल देते हैं कि सभी लोग समान हैं। इसके अलावा पारस्परिकता के सिद्धांत के अंतर्गत वे ये बताते हैं कि उसी तरीके का व्यवहार आप करें जो आप अपने प्रति अपेक्षा करते हैं। साथ ही ये मानसिक विकास की बात करते हैं और मानसिक विकास को ये एकमात्र मार्ग मानते हैं, क्योंकि अगर जब व्यक्ति का मानसिक विकास होगा तो वह अपने जो मन पर काबू रख सकेगा। इसके अलावा ये प्रेम को बढ़ाने की बात करते हैं, जो घृणा क्रोध जैसी जो नेगेटिव भावनाएँ हैं उनको जो अंत किया जा सकता है प्रेम व करुणा के द्वारा। इसके अलावा ये सद्भाव की बात करते हैं। सद्भाव जो कि ज्ञान प्राप्त करने के लिए काफ़ी ज़रूरी है, साथ ही साथ सभी जीवित एवं निर्जीव वस्तुओं के लिए सद्भाव रखा जाए। साथ ही साथ वे आत्मनिर्भर बनने की बात करते हैं। जब व्यक्ति के पास आत्मशक्ति होती है, एकता की भावना होती है, आत्मनिर्भरता होती है, तो उस राष्ट्र का विकास भी संभव होता है। इसके अलावा ये धैर्य एवं शांतता की भी स्थिति की बात करते हैं, जिसमें वे निराशा व देरी जो विभिन्न बाधाओं का सामना करते हुए भी अपने आप को अगर धैर्य रखे हुए व्यक्ति साध सकता है तो वह व्यक्ति लोगों की मदद करने में सक्षम हो जाता है। इसके अलावा दूसरों को नुकसान पहुंचाए बिना जब आपको कोई दूसरा नुकसान पहुँचा रहा हो तब उस स्थिति में भी कोई शांत रह सकता है, तो वह व्यक्ति दूसरों को नुकसान पहुंचाए बिना दूसरों की मदद करने के लिए हमेशा तत्पर रहेगा। इसके अलावा आत्मविश्लेषण की भी ये बात करते हैं कि व्यक्ति को हर दिन बेहतर होने के अभ्यास की ज़रूरत है। हर दिन उसको बेहतर बनने का प्रयास करना चाहिए और जो अपने जो कमियाँ हैं उसका आत्मविश्लेषण करके उसको दूर करने का प्रयास करना चाहिए। तो इन पॉइंट के माध्यम से हमने ये इसमें पुष्टि करने की कोशिश की कि जो बौद्ध धर्म के जो विचार हैं वे कैसे व्यक्ति को एक अंतर्दृष्टि प्रदान करते हैं। इसके अलावा जब हम इसके निष्कर्ष में बात कर सकते हैं कि व्यक्ति को जीने के लिए कार्य करना पड़ता है और जो हमारे जो कार्य होते हैं दूसरों को या तो सकारात्मक रूप से प्रभावित करेंगे या नकारात्मक रूप से, और जो बौद्ध नैतिकता है वो जो दूसरों को नुकसान पहुंचाए बिना हम किस तरीके से कार्य करें उस कार्य करने में वह मददगार होती है। इसके अलावा जो बौद्ध धर्म की जो नैतिकता है वह उपदेशों के रूप में है। ये जो बुद्ध के जो सिद्धांत हैं वो व्यक्ति को प्रशिक्षण करने का प्रयास करते हैं, जिसमें वह अपनी बुद्धिमत्ता एवं संवेदनशीलता के साथ इनको अपने व्यवहार में ला सकता है, जिससे वह दूसरों की मदद कर सके, दूसरों को नुकसान पहुंचाए बिना। ये क्वेश्चन हमने डिस्कस किया जी एस फोर का। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये जी एस थ्री अर्थव्यवस्था खंड से है, जिसमें ये कहा गया है कि भारत में जो विशेष आर्थिक क्षेत्र है एस ई जेड हैं, योजना ने अपनी शुरुआत के बाद से ही बुनियादी ढांचे के निवेश में, रोजगार में और निर्यात में ज़बरदस्त वृद्धि दिखाई है। एस ई जेड जो चुनौतियों के अपने उचित हिस्से से पीड़ित है और उसमें जो निवेश और निर्यात को बढ़ावा देने के लिए कुछ सक्षमता और छूट लाने के लिए एस ई जेड की कुछ नीति में संशोधन करने की आवश्यकता है, इसका आपको विश्लेषण करना है। तो ये क्वेश्चन आपका स्पेशल इकोनॉमिक जोन विशेष आर्थिक क्षेत्र से संबंधित है, जिसके बारे में आपको बताना है, साथ ही साथ उससे संबंधित क्या चुनौतियाँ हैं उसके बारे में डिस्कस करना है, साथ ही साथ उसको किस तरीके से दूर किया जा सके, उसको संशोधित किस प्रकार से किया जा सके, उसका आपको विश्लेषण करना है। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। इसमें इसको इंट्रोडक्शन के रूप में हम इसको एस ई जेड की जो विशेष आर्थिक क्षेत्र है उसकी परिभाषा के रूप में इसको परिभाषित करते हुए इसका इंट्रोडक्शन शुरू कर सकते हैं। ये देश के भीतर एक ऐसे क्षेत्र होते हैं जो आमतौर पर शुल्क मुक्त होते हैं या उनको राजकोषीय रियायत दी जाती है।
साथ ही साथ ये निवेश को आकर्षित एवं रोजगार सृजन के लिए देश में जो अलग जो व्यापार एवं वाणिज्य जो कानून होते हैं उससे अलग कानून यहाँ पर होते हैं, जिससे यहाँ पर व्यापार में आसानी होती है। इसके बाद हम इसमें एस ई जेड के बारे में देख लेते हैं। इसमें जो एशिया का जो पहला निर्यात एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन था वह 1965 में स्थापित किया गया था कांडला गुजरात में। इसके अलावा स्पेशल जो इकोनॉमिक जोन पॉलिसी आई वो 2000 में आई, जिसमें जो विदेशी व्यापार नीति के प्रावधानों के अनुसार ये इस पॉलिसी को निर्धारित किया गया। इसके अलावा जो विशेष आर्थिक क्षेत्र अधिनियम 2005 पारित किया गया, जिसके अंतर्गत देश में स्पेशल इकोनॉमिक जोन यानी कि विशेष आर्थिक क्षेत्रों को स्थापित किया गया। अगर हम इसके उद्देश्य की बात कर लें तो इसमें अधिक अतिरिक्त आर्थिक गतिविधि का सृजन किया जा सकता है। साथ ही साथ वस्तु एवं सेवाओं के निर्यात को बढ़ाने के लिए यह इसका उद्देश्य है। साथ ही साथ ये प्रयास करता है कि घरेलू एवं विदेशी स्रोतों से निवेश को आकर्षित किया जाए, रोजगार के अवसर बढ़ाए जाएं और साथ ही साथ जो बुनियादी सुविधाएं हैं उसका विकास किया जाए। अगर हम एस ई जी की जो विशेषताएं हैं उसके लाभ के बारे में बात करें तो यहाँ पर शुल्क मुक्त आयात एवं घरेलू खरीद पे शुल्क से इनको मुक्त रखा जाता है। साथ ही साथ पहले पाँच वर्षों में इनको 100 परसेंट आयकर से छूट मिलती है और बाद के पाँच वर्षों में 50 परसेंट आयकर छूट मिलती है। इसके अलावा जो निर्यात से जो इनको आय सृजित होती है उसमें 50 परसेंट वे पुनर्निवेश अगले पाँच वर्षों के लिए करते हैं। साथ ही साथ जो राज्य सरकार के अंतर्गत जो जीएसटी और लेवी में भी इनको छूट दी जाती है, जो मिनिमम अल्टरनेटिव टैक्स होता है उससे भी इनको छूट मिली होती है। इसके अंतर्गत एक एक सिंगल विंडो का प्रावधान होता है जिसमें उनको कई सारी जो मंजूरियां हैं उनको सिंगल विंडो के द्वारा प्रोवाइड करा दी जाती है। साथ ही साथ जो एस ई जेड के जो डेवलपर्स डेवलपर्स हैं उनको कई राज्यों के द्वारा रियायती दरों पर भूमि भी उपलब्ध कराई जाती है। अगर हम बात कर लें तो एस ई जेड ने जो निर्यात में वृद्धि में जो सफलता स्थापित की है तो उसको हम आंकड़े के द्वारा देख लेते हैं। 2005-6 में एस ई जेड को स्थापित किया गया और 2020-21 से हम इसको कंपेयर करके देखें तो 2005-6 में जो निर्यात था हमारा 22,000 करोड़ था, जो आज बढ़कर साढ़े सात लाख करोड़ हो गया है। इसके अलावा अगर हम निवेश की बात करें तो 2005-6 में वह निवेश था 4,000 करोड़, जो कि आज बढ़कर 6 लाख करोड़ हो गया है। इसके अलावा जो रोजगार की अगर स्थिति में बात करें तो उस समय ये प्रोवाइड करा रहा था केवल डेढ़ लाख लोगों को रोजगार, लेकिन आज ये प्रोवाइड कराता है साढ़े तेईस लाख लोगों को रोजगार। तो ये हमने बात कर ली इसकी सफलता के बारे में। इसके बाद हम एस ई जेड से संबंधित क्या चुनौतियां हैं उसके बारे में देखते हैं। 2017 से 2020 के बीच में अगर हम देखे जाएं तो उसमें जो उसको जो कर अवकाश दिया जाता था उसको समाप्त कर दिया गया, जिससे जो डेवलपर्स और जो इकाइयों के लिए एक आकर्षक नहीं रह गया। इसके अलावा जो 2005 से 15 के बीच में जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हुए उससे जो एस ई जेड को जो विशेष अधिकार मिले हुए थे, जो बाहर के जो आयातक थे उनको भी वह अधिकार मिलने लगे। तो इस तरीके से ये एक तरीके से आकर्षण का केंद्र नहीं रहे। जो जो एस जेट्स में जो अनुपयोगी भूमि है, वह भी एक इसके सामने एक चुनौती है। साथ ही साथ देश में कई सारी तरीके के मॉडल हैं, जैसे कि एस जेट्स और जो तटीय जो आर्थिक क्षेत्र होते हैं, दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर है, राष्ट्रीय निवेश व विनिर्माण क्षेत्र है, फ़ूड पार्क्स हैं, टेक्सटाइल पार्क्स हैं, ड्रग पार्क्स हैं। इस तरीके के कई मॉडल भारत में अस्तित्व में हैं, तो इनको एकीकृत करने में इनमें चुनौती का सामना करना पड़ता है। साथ ही साथ जो आसियान देश हैं उनका निर्यात लगातार बढ़ रहा है, तो वह भी इनके सामने एक प्रतिस्पर्धा के रूप में चुनौती प्रस्तुत करते हैं। इसके अलावा इसके सुधार की अगर उपाय बात करें तो इसमें एक इंपॉर्टेंट कमेटी है श्री बाबा कल्याणी समिति, जो कि 2018 में इसको स्थापित किया गया था एस के अध्ययन के लिए और साथ ही साथ इससे संबंधित नीति उपायों के लिए। तो इसने कुछ सिफारिश दी, उनके बारे में देख लेते हैं। इसने ये कहा कि जो एस का नाम है उसका नाम बदल के थ्री ई एस कर देना चाहिए। थ्री ई एस का मतलब है एम्प्लॉयमेंट एंड इकोनॉमिक एनक्लेव। साथ ही साथ इसके जो फ्रेमवर्क है उसमें बदलाव किया जाना चाहिए। जो इसका जो निर्यात से संबंधित केवल हमने फ्रेमवर्क रखा है उसको हमें ऐसे स्थापित करना चाहिए कि वह व्यापक रोजगार एवं आर्थिक विकास को स्थापित करे। साथ ही साथ जो सेवा है और वस्तु है उसके लिए अलग-अलग नियम व प्रक्रियाएँ हों। इसके अलावा जो एस को थ्री ई एस के रूप में स्थापित किया जाएगा उसमें निवेश के लिए एक ऑनलाइन पोर्टल स्थापित किया जाएगा। साथ ही साथ इसके अन्य सुधार की बात करें तो जो सनसेट क्लॉज है उसका विस्तार किया जाना चाहिए। जो कर व शुल्क का जो लाभ अभी जो अवकाश कर दिया गया था, अवकाश को लगातार बरकरार रखा जाना चाहिए। साथ ही साथ जो इन इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर है उसके लिए एकीकृत विनियामक होना चाहिए। जो बजट 2022-23 में भी इसमें कुछ बात की गई इसके सुधारों से संबंधित कि जो एस है उसको एक नए कानून से प्रतिस्थापित किया जाएगा जो कि बुनियादी ढांचे को बेहतर उपयोग कर सकेगा, साथ ही साथ इसमें प्रतिस्पर्धा को बढ़ाने का काम करेगा। साथ ही साथ जो नया कानून होगा वह राज्यों को उद्यम एवं सेवा केंद्र के विकास में सक्षम बनाएगा। इसके अलावा जो सीमा शुल्क होगा वह आईटी संचालित होगा, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी संचालित होगा। साथ ही साथ इसमें सिंगल विंडो क्लियरेंस स्थापित किया जाएगा, जिसमें इन्वेस्टर्स को कई सारी जो क्लियरेंस है उनको सिंगल विंडो पर ही प्रोवाइड हो पाएगी। तो इस तरीके के सुधार के उपाय हम इसमें बजट का जिक्र करते हुए लिख सकते हैं। ये क्वेश्चन हमने डिस्कस किया एस के बारे में। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये जीएस पेपर टू भारतीय शासन खंड से है, जिसमें जो किसानों के हितों की रक्षा में जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के प्रदर्शन का मूल्यांकन करें, साथ ही साथ जो फसल आश्वासन का जो दावा है उसका शीघ्र निपटान सुनिश्चित कैसे किया जा सकता है उसके बारे में अपने उपाय बताएँ। तो इसमें प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना जो चल रही है उसके प्रदर्शन का मूल्यांकन करना करना है। तो सबसे पहले तो हमें प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के बारे में पता होना चाहिए। तो इसके इंट्रोडक्शन में हम फस, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के बारे में लिख सकते हैं कि पूरे देश में एक समान प्रीमियम दर पर जोखिम किसानों के लिए जोखिम समाधान स्थापित करने के लिए यह एक मील का पत्थर स्थापित करने वाली योजना थी। इसके अलावा जो इसका जो उद्देश्य था, जो मानसून प्रेरित मूल्य में जो उतार चढ़ाव आ जाते हैं किसानों के जो उत्पादों में, तो उसको कम करने का प्रयास करना। इसमें जो खरीफ फसलों और रबी की फसल और व्यापारिक फसलों की जो प्रीमियम की दर रखी गई है, खरीफ फसलों के लिए टू परसेंट जो किसानों को पे करनी होगी, रबी के लिए डेढ़ परसेंट और जो व्यापारिक फसलों के लिए इसमें पाँच परसेंट प्रीमियम की राशि रखी गई है। तो इसके इंट्रोडक्शन को हम इस तरीके से स्टार्ट कर सकते हैं प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के बारे में। इसके अलावा योजना के बारे में अगर हम और बात करें तो जो फसल की विफलता है, जिसमें कई सारी जो हमारी जो फसल है, जो हमारी जहाँ कृषि होती है, वह मानसून प्रेरित है, जिसके लिए किसानों को एक व्यापक बीमा की आवश्यकता की ज़रूरत थी, इसके लिए ये योजना लाई गई। साथ ही साथ इसमें जो केसीसी धारक हैं, किसानों के लिए ये अनिवार्य है, जबकि अन्य जो किसान हैं उसके लिए ये स्वैच्छिक योजना है। इसके अलावा प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना 2.0 भी आया, जो कि अधिक कुशल एवं इसको प्रभावी बनाने के लिए कार्य किया इसने। और इसकी जो अगर विशेषताओं की बात करें तो यह 100 परसेंट स्वैच्छिक कर दी गई थी। इसके अलावा इसमें जो केंद्रीय सब्सिडी थी उसकी सीमा को भी कम किया गया था और राज्यों के लिए इसको अधिक लचीला बना दिया गया था। और जो बीमा कंपनियाँ हैं उनको इंफॉर्मेशन, कम्युनिकेशन और एजुकेशन गतिविधियों के लिए अपने जो उनका कुल प्रीमियम जो मिलता है उसके 0.5 परसेंट को उसमें निवेश करने की इनको बाध्यता रखी गई थी। इसके अलावा अगर हम इसके प्रदर्शन की बात करें इस योजना के, तो इसमें फसल बीमा ऐप है जो कि एक किसानों का आसान नामांकन सुनिश्चित करता है। साथ ही साथ अगर कोई फसल नुकसान होता है तो बहत्तर घंटे के भीतर उसकी रिपोर्टिंग करता है। साथ ही साथ इसमें नवीनतम तकनीकी उपकरणों का यूज किया गया है जो कि फसल का नुकसान का आकलन आसानी से कर लेता है, जैसे कि उपग्रह imagery, remote sensing, drone, artificial intelligence और मशीन लर्निंग जैसी नवीन तकनीकी उपकरणों का इसमें प्रयोग किया जाता है फसल के नुकसान को मापने के लिए। इसके अलावा जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना पोर्टल है, जिसमें भूमि अभिलेखों का एकीकरण किया गया है और प्रतिवर्ष योजना में लगभग पाँच करोड़ से अधिक किसान आवेदन करते हैं। इसके अलावा इसमें आधार सीडिंग है जो कि इंटरनेट बैंकिंग पोर्टल के माध्यम से आधार को लिंक किया गया है, जिससे इनको कैश ट्रांसफ़र में काफ़ी मदद होती है। अगर इसको हम एग्जाम्पल के द्वारा इसकी पुष्टि करना चाहें तो 2019-20 में जो लोकस्ट अटैक हुआ था, टिड्डी का जो हमला हुआ था, उस वक्त में राजस्थान में लगभग 30 करोड़ किसानों के क्लेम को तुरंत प्रभाव से ही कंपनी के द्वारा पूरा कर दिया गया। इसके अलावा अगर इसमें आगे और क्या इसमें क्या सुधार किए जा सकते हैं उसके बारे में देख लेते हैं। इसमें जो छूट एवं जो सेवा का वितरण है उसको युक्ति संगत बनाना चाहिए, जैसे कि ऋण माफ़ी जो समय समय पर की जाती है राज्य सरकारों के द्वारा अपनी पॉपुलिस्ट अप्रोच के थ्रू, तो उसकी जगह प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के कवरेज को बढ़ाना बढ़ाया जाना चाहिए। साथ ही साथ जो किसानों को समय पर मुआवजा मिलना चाहिए। कभी कुछ घटनाएँ आ रही थी कि किसानों को कई समय तक उनका मुआवजा ही नहीं मिला, तो इस तरीके का इसमें देरी नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा जो व्यवहारिक परिवर्तन किया जाना चाहिए कि किसानों के अंतर्गत जो प्रीमियम वे दे रहे हैं वह उनका निवेश है, वह इनका इनपुट इनपुट है और जो बुरे समय में उनकी सहायता कर सकता है। इसके अलावा जो समान योजनाओं के साथ इनको जो इस तरीके की राज्यों के अंतर्गत जो योजनाएँ चल रही हैं उनकी योजनाओं के साथ इसको सुव्यवस्थित किया जाना चाहिए। इसके अलावा इसका जो उचित कार्यान्वयन सुनिश्चित किया जाना चाहिए। इसके अगर हम निष्कर्ष की बात कर लें तो भारत में जो अधिकांश किसान, लगभग 95% किसान छोटे एवं सीमांत किसान हैं। और इसके अलावा लगातार जो पर्यावरण परिवर्तन हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग की समस्या बढ़ती जा रही है, जलवायु खतरे अपनी चरम स्थिति में है, तो जो तट पर रहने वाले जो किसान हैं उन्हें चक्रवात जैसी चरम मौसमी घटनाओं का सामना करना पड़ता है। तो इसके लिए ज़रूरी है कि उनको सुलभ कृषि बीमा उपलब्ध कराया जाए और इस बीमा की उनके पास रीच ज़्यादा से ज़्यादा पहुंचाई जा सके। तो ये क्वेश्चन हमने डिस्कस किया प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना से संबंधित। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन जीएस पेपर वन का है, जिसमें हम मॉडर्न इंडिया के क्वेश्चन के डिस्कस करेंगे। इसमें जो 1909 के सुधारों की बात की गई, इसके बारे में आपको विश्लेषण करना है कि जो देश के लोगों को उस समय जो दिया गया वह कुछ सार उसके अंतर्गत नहीं था, बल्कि एक शैडो की तरह था, एक वह छाया की तरह था। तो इसमें हमें 1909 के सुधारों के बारे में पता होना चाहिए, उसके प्रावधानों के बारे में पता होना चाहिए और उसने क्या-क्या उस समय प्रभाव डाला, तो उसके बारे में हमें इसमें स्पष्ट करना है। तो चलिए इसको स्टार्ट कर लेते हैं। इसका पहले हम इंट्रोडक्शन देंगे। इसमें जो भारतीय शासन अधिनियम, जिसको मार्ले मिंटो सुधार के नाम से भी जाना जाता है, राज्य सचिव इसमें मार्ले के रूप में थे, साथ ही साथ जो वायसराय थे वह मिंटो थे, इसलिए इस सुधार को मार्ले मिंटो सुधार के रूप में जाना जाता है। इसमें जो पहली बार चुनाव विधि को पेश किया गया और साथ ही साथ उसे बढ़ाने का प्रयास किया गया और जो नरमपंथियों की जो मांग थी उनको शांत करना, साथ ही साथ उनकी भागीदारी को बढ़ाना, जो कि वे लगातार मांग करते आ रहे थे। 1861 व अठारह सौ बानवे के जो भारतीय परिषद अधिनियम है उसमें संशोधन की, तो उन्हीं को संतुष्ट करने के लिए ये अधिनियम लाया गया था। इसके अलावा इसकी हम पृष्ठभूमि को देख लेते हैं कि किस पृष्ठभूमि के आधार पर इस एक्ट को लाया गया। 1906 में क्या हुआ, आगा खां के नेतृत्व में एक शिमला में इन्होंने मिंटो से मुलाकात की एक ग्रुप ने, जिन्होंने मांग की कि उनके लिए एक अलग निर्वाचक मंडल स्थापित किया जाए, साथ ही साथ इनको संख्या से अधिक प्रतिनिधित्व की मांग इनके द्वारा मिंटो के सामने रखी गई। इसके अलावा जो ये समूह जो मिला था मिंटो से, इसी समूह का मुस्लिम लीग पर अधिकार बढ़ता गया, जिसे मुस्लिम लीग को नवाब मोहसिन उल मुल्क और वकार उल मुल्क की मदद से नवाब सलीमुल्लाह ने जो स्थापित किया गया था, उस पर इस ग्रुप का प्रभाव बढ़ने लगा। और जो मुस्लिम लीग का जो इरादा था कि वह साम्राज्य की वफादारी करे, साथ ही साथ जो मुस्लिम बुद्धिजीवी हैं उसको कांग्रेस से दूर रखे। अगर हम मार्ले व मिंटो का मान और मार्ले और मिंटो का भी मानना था कि जो बंगाल में जो विद्रोह हुए हैं उन पर अगर नकेल कसनी है तो हमें इस तरीके के विभाजन की नीति को अपनाना पड़ेगा। जो बंगाल का विभाजन जो किया था कर्जन के द्वारा वह इसमें पर्याप्त नहीं था।
इसके अलावा हम अधिनियम की विशेषताएँ देख लेते हैं। इसमें जो केंद्रीय एवं प्रांतीय विधान परिषद थी उसके आकार को इंक्रीज किया गया। जो केंद्रीय विधान परिषद थी उसमें 16 से 60 कर दिए गए। साथ ही साथ जो प्रधान प्रांतीय विधान परिषद थी उसमें अलग अलग संख्या थी, लेकिन उसमें भी वृद्धि की गई थी। इसके अलावा जो केंद्रीय विधान परिषद में जो आधिकारिक जो बहुमत बरकरार रखा गया, लेकिन जो प्रांतीय विधान परिषद थी उसमें गैर अधिकारी बहुमत को अनुमति दी गई। इसमें जो निर्वाचित सदस्य होते थे वह परोक्ष रूप से चुने जाते थे, ना कि प्रत्यक्ष रूप से। इसमें जो स्थानीय रूप से एक निर्वाचक मंडल होता था जो स्थानीय लोगों का चुनाव करता था और ये स्थानीय प्रांतीय का चुनाव करते थे और इन प्रांतीयों के द्वारा सदस्यों के द्वारा केंद्रीय सदस्यों का चुनाव किया जाता था। इसके अलावा जो दोनों स्तर के जो विधान परिषद थे उसमें विचार विमर्श करने का कार्यों में विस्तार किया, जिसमें थे शामिल की पूरक प्रश्न आप पूछ सकते हैं, बजट प्रस्ताव आप पेश कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें सबसे महत्वपूर्ण ये था कि पहली बार इसमें वायसराय के जो कार्यकारी परिषद में एक भारतीय सदस्य को शामिल किया गया और सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा उसमें सबसे पहले सदस्य के रूप में स्थापित हुए, जो कि विधि सदस्य के रूप में उसमें थे। इसके अलावा इसमें जो मुस्लिमों के लिए एक पृथक निर्वाचन की अवधारणा को स्थापित किया गया, जिसमें अगर कहीं पर मुस्लिम प्रतिनिधि अगर चुनाव लड़ता है तो उसको वोट देने का अधिकार भी केवल मुस्लिम को होगा, अन्य जो लोग हैं उनको वोट देने का अधिकार उसके अंतर्गत नहीं होगा। तो इस पृथक निर्वाचन के माध्यम से अंग्रेजों के द्वारा जो विभाजन की जो नींव को डालने का प्रयास किया गया। इसके अलावा अगर हम बात करें ये सुधार जो किए गए थे, अगर उसका मूल्यांकन की बात करें तो जो औपनिवेशिक सुशासन की जो मांग कर रहे थे जो नरमपंथी, वह इसके अंतर्गत नहीं दिया गया। साथ ही इसमें जो गवर्नर जनरल की जो स्थिति थी वह अपरिवर्तित रखी गई, अभी भी उसको वीटो शक्ति का जो अधिकार था, साथ ही साथ उसमें संवैधानिक जो निरंकुशता को अभी भी इसमें बनाए रखा गया। अगर हम बात करें संवैधानिक सुधारों की जो इसके अंतर्गत किए गए, तो उनका जो उद्देश्य था वह ये उद्देश्य था कि नरमपंथियों को भ्रमित किया जाए, साथ ही साथ जो चरमपंथी और जो नरमपंथी के बीच में जो खाई है उसको और ज़्यादा बड़ा कर दिया जाए। साथ ही ब्रिटिश का जो प्लान था कि वह नरमपंथी और मुस्लिमों का समर्थन प्राप्त कर सके, और इसमें जो चुनाव प्रणाली थी वह अप्रत्यक्ष थी, जिसके कारण जो भारतीय लोगों का उस विधान परिषद में पहुंचना काफ़ी मुश्किल था। इसके अलावा संसदीय रूपों की अगर हम बात करें तो इसमें संसदीय रूपों को तो पेश किया गया, लेकिन उसकी कोई जिम्मेदारी तय नहीं की गई। लेकिन फिर भी गोखले जैसे कुछ सदस्यों ने इसमें रचनात्मक इसका प्रयोग किया, जैसे कि उन्होंने सार्वभौमिक प्राथमिक शिक्षा की मांग की, दमनकारी जो नीति थी उस पर हमला किया, जो गिरमिटिया श्रमिक थे और जो भारतीय श्रमिक थे उनकी दुर्दशा पर ध्यान केंद्रित करने का इन्होंने प्रयास किया। तो यह हमने सुधारों का इसमें मूल्यांकन किया, लेकिन किन कारणों से यह महत्वपूर्ण था इसको भी हम देख लेते हैं, क्योंकि विधान परिषद में पहली बार भारतीयों के चुनाव और वायसराय की कार्यकारिणी में भारतीयों को स्थापित किया गया था, तो इस कारण से यह महत्वपूर्ण है। इसके अलावा जो चुनावी सिद्धांत, जो प्रणाली थी, वह संसदीय परंपरा को के आधार स्थापित करने में एक उसने एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। साथ ही साथ भारतीयों को अपनी शिकायतें दर्ज कराने के लिए एक माध्यम भी इसके द्वारा मिल गया था। तो ये क्वेश्चन हमने डिस्कस किया 1909 एक्ट से संबंधित। इसी तरीके के सेशन हम आपके बीच में लाते रहेंगे। साथ ही साथ इसकी जो पीडीएफ है आपको हमारे इस टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। Please stay tune and subscribe the Unlock GS Academy. Thank you.